Hi guys, welcome back to my channel and welcome to another beautiful day. आज का दिन बहुत ही खूबसूरत है और आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ एक रेमेडी, बहुत ही अमेजिंग सी एक टी कावा जो कि करेगी आपके immune system को स्ट्रॉन्ग। और अगर आपको कोई Flu है, cough है, खांसी वगैरह है तो उसको नेचुरली तौर पे ये एंटीबायोटिक का काम करेगी, क्योंकि जब हम एंटीबायोटिक खाते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, लेकिन ये नेचुरली तौर पे काम करती है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। और अगर आपको कोई ऐसा इशू नहीं है, Flu वगैरह नहीं है, तो भी आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिए ताकि आप इन सारे मसाइल से बच सकें। तो चले हम स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हम अपने, ये हमारे पास जिंजर है, अदरक का टुकड़ा है, इसको हम जला लेंगे। थोड़ा सा हम इसको, इसकी जो स्किन है ना, इसको हम जला लेंगे। तो याद रखें अदरक जो है ये भी आपके immune system के लिए, आपके इम्यूनिटी के लिए बहुत ही अमेजिंग है। इसको हम ज़्यादा नहीं, ब्लैक नहीं करेंगे, बस इसका थोड़ा सा जो छिलका है यही हम सिर्फ जलाएंगे, ऊपर ऊपर से इसकी स्किन। तो बस ये हमारी हो गई है। अब हम ऊपर से इसकी नाइफ़ से स्किन उतार लेंगे। अब हम इसका ये जो छिलका है ना, इसको हम नाइफ़ से अच्छे से इसका जो छिलका है ना, ये उतार लेंगे। तो देखिए अदरक हमारी अच्छे से साफ़ हो गई है, अच्छे से हमने इसका छिलका उतार दिया है। अब हम इसके बारीक बारीक से स्लाइसेस काट लेते हैं। यहाँ पर ये सारी नहीं डालूँगी मैं, क्योंकि मैंने बनानी है सिर्फ दो कप टी, तो इसलिए मैं ये आधी डाल लेती हूँ। ठीक है, आप एक इंच का टुकड़ा ले सकते हैं, इतनी इनफ होगी। अब यहाँ पर एक पैन में मैंने लिया है तीन कप पानी, क्योंकि मैंने दो कप बनानी है टी, तो इसलिए मैं तीन कप पानी मैंने लिया है। तो आपने अगर दो कप बनानी है तो आप तीन कप बना लें, अगर इससे ज़्यादा बनानी है या कम बनानी है तो उसी हिसाब से आप पानी डाल लें। अब जो मेरा अदरक जो मैंने स्लाइसेस काटे थे, अब इसमें वो ऐड कर देंगे।
अब देखें यहाँ पर हैं दो जवे लहसुन के, जो आप देख रहे हैं कि इनको मैंने मोटा सा कूटा है अभी। तो ये इसमें जाएंगे और चार अदद ये लौंग है, ये जाएंगे। और ये है जी हमारे पास इलायची और ये है दालचीनी के टुकड़े। एक टुकड़ा काफ़ी है, लेकिन ये बहुत स्मॉल से थे, छोटे छोटे से, इसलिए मैंने तीन डाले हैं, वरना एक जो है इनफ है। तो ये जाएंगी। अभी मैं आंच को कर देती हूँ हाई और बॉयल आने पे मैं इसको मीडियम कर दूँगी। अब देखें पानी में बॉयल आ गया है। अब इसको मैं आंच को कर देती हूँ लो और इसको कवर कर दूँगी अभी मैं। और तीन कप पानी जो है वो दो कप रह जाना चाहिए, इतना हमने इसको पकाना है कि तीन कप पानी दो कप रह जाए। तो अब इसको मैं मीडियम कर देती हूँ, लो टू मीडियम। तो देखें ये तकरीबन हमारा दो कप रह गया है, तीन कप पानी डाले थे, लेकिन अभी ये फुल तैयार नहीं हुआ, इसमें और भी चीज़ें जाएंगी अभी। फ़िलहाल हम चूल्हे को करते हैं यहाँ पर बंद और इसको निकालते हैं। अपने कप बनाना है या मग के हिसाब से बनाना है तो उसमें हम डालते हैं। तो अभी हम डाल लेंगे अपने कप में। ये कप मेरा बड़ा है, ये लीजिए। फ़िलहाल हम एक कप का बनाते हैं, दूसरे का बाद में करते हैं। कलर भी बहुत अच्छा है और खुशबू भी इतनी अमेजिंग सी आ रही है। और अब हम इसमें क्या डालेंगे जी, हनी। हनी एक चम्मच डालेंगे हम, जो कि बहुत ही ये भी आपके immune system के लिए बहुत ही अमेजिंग है। इसमें एक चम्मच हनी डालेंगे और अब इसमें डालेंगे हम लेमन। हाफ लेमन इसमें मैं डाल रही हूँ। ये बहुत अच्छा है आपके इम्यूनिटी के लिए, कुव्वत मुदाफ़त के लिए। लेमन भी बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपको कोई डाउट है, आपको सूट नहीं करता तो आप ना डालें। लेकिन ये है कि इसमें ये आपके गले को ख़राब नहीं करेगा। इसमें इस रेमेडी में ये लेमन जो है ये आपके गले को ख़राब नहीं करेगा। तो इसमें हम हाफ लेमन निचोड़ रहे हैं। तो ये देखें जी कितना खूबसूरत सा कलर हमारी टी का आ गया और टेस्ट जो है ये भी इतना ही अच्छा होगा। आप इसको ज़रूर ट्राई करें।
तो गाइज़ umeed hai apko aaj ki video pasand aayi hogi, aaj ki remedy pasand आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।